स्टार्ट करें तो आगे अपने को आप क्या निकालना है सबसे पहले तो potential difference across C2 capacitor जो भी अपने पास दिये गया है उसके around potential difference पहली बात निकालना है दूसरे चीज अपने को energy भी निकालना है कि capacitance C2 में कितनी amount of energy stored होगी तो simple अपने को क्या मालूम है as for our capacitors capacitors अगर क्या है series में हैं तो अपने को मालूम है सब के लिए charges क्या होते हैं Q is same for all capacitors ठीक है सारे capacitors के लिए क्या Q की value तो same होती है तो simple मैं क्या लिख सकता हूँ यहाँ equation से that Q इसको C2 निकालना है से C2 into V2 आ जाएगा तो अपने पास Q की value वी डोंट ठीक है Q की value क्या आप केसे को मालूम है क्या नहीं मालूम है तो यह आ जाएगा अपना equation 1 इसको यह इस अपने को निकालना है फिर यहाँ जब Q की value निकल आएगी तो अपने को सबसे पहले फिर यह सारे को सारा कामधाम कर लेना है so simple मैं इससे पहले इस equation में से अपने को V निकालने से पहले इसको और एक step solve कर देता हूँ तो V2 is the case 2 क्या जाएगा Q बास C2 तो यह माल लेता हूँ equation 1 और से पर कर देता है ठीक है अब यह आगया अपने को V2 निकालने के लिए formula अभी इसके लिए V2 निकालने से पहले Q मालना होना चाहिए तो Q की value क्या आजाएगा Q is the case 2 C net into V net यह आजाएगा तो Q is the case 2 C net की value किते नहीं दीगे C net की value 20 by 3 microfarad तो मतलब 10 to the power minus 6 और farad तो यह SI unit है इसके बाद volt मतलब potential difference कितना दिएगा है 90 volt तो into 90 ठीक है यह कितना आजाएगा यह आजाएगा 3 C9 मतलब 60 30 sorry 30 और यह 30 into 20 तो Q is the case 2 कितना आजाएगा 60 और यह 16 दोने 6 और यह 00 मतलब 600 into 10 to the power minus 6 और simple यह किसमें आजाएगा कूलंस में तो Q की value अपने को मालूम हो गई चलो Q की value मालूम हो चकी है अब अपने को क्या करना है सिपर सिपूट कर देना है values को इस वाले formula में और अपनी value आजाएगी 4 मतलब potential के जो अपना potential difference 4 V2 चाहिए था हो आजाएगा तो simple कहां पास करें यह वाला होगा है इसको एक बार लेख लो screen sort ले लो फिर आगे करते हैं मूजिक बगल में हो गया है अब इने को कौन सी value जरुत है q की value की जरुत है तो यह q की इस केस्टन को थोड़ा सागे solve करते है q की value की तो है 6 10 to the power minus 6 और यह कितना आ जाएगा c2 कितना दिया गया है c2 दिया गया है 30 30 into 10 to the power minus 6 इसका भी microfarads है तो minus 6 हो जाएगा और यह V2 मतलब यह 10 to the power minus 6 10 to the power minus 6 तो cancel 0 0 cancel ठीक है और यह 3 यह 20 आ जाएगा मतलब 20 volt आ जाएगा potential difference simple सिपात है 20 volt आ जाएगा potential difference तो पहला पार्ट तो solve 20 volt आ जाएगा potential difference यह वाला यूनिट तो solve एक क्या ले लो इसके screens और फिर आगे बढ़ते है रब कर दू अब अपने को निकालना क्या है अपने को निकालना है दूसरी बात जो इसमें निकालना है वो है अपने को कि कितना amount अब next काम क्या है अपने को जो आखरी इसमें topic था कि यू की value निकालना है for a capacitor 2 के respect में यू की value निकालना है तो simple क्या use कर लेता हूं मैं potential energy का formula जो की है u is the case to half of cv का square मेरा favorite ठीक है अभी use कर सकते हो condition के हिसाफ से सारे formulas तीन बनाएगा है तो आप जो चाहिए use कर सकते हो अभी यह सबसे better रहेगा क्योंकि अपने पास क्या cv है vv है तो इसलिए सबसे better रहेगा है यह माना जाओंगा मैं मानता हूं यह हिसाब से 1 by 2 of c c के value अब जिस capacitor के respect निकाल रहे है उस capacitor के value लेना है तो मतलब यह कितना है 30 तो यह 30 microfarad microfarad दिया है मतलब क्या लिख साकता हूं into 10 to the power minus 6 और v v के value अपने को क्या दीगे यह v square अगर तो अपने को v square जो लेके चलेंगे वो potential difference across capacitor 2 मतलब जिस capacitor के respect में निकाल रहे है उसी का potential अपने को लेके चलना है तो उसका कितना है 20 तो 20 into 20 आजाएगा simple तो यह कितना आजाएगा इसको simple अगर मैं solve कर देता हूं तो यह 10 आजाएगा ठीक है अब 10 इसको simple अगर और solve कर दो 30 इसका 1,2,3,3 तीन आगया तो यह 10 to the power 3 लिख सकता हूं और यह कितना आजाएगा तीन दू निच है 6 into 10 to the power 3 into 10 to the power minus 6 यह आजाएगा और simple मैं क्या लिख सकता हूं इसके जगा 6 into 10 to the power minus 3 joules और यह यह आजाएगी आपका U मतलब potential energy across capacitor 2 और simple आप इसको U2 भी लिख सकते हूं U2 के respect में निकार रहे है तो U2 लिख सकते हूं कंप्रेट है चलो एक screen shot मार लो इसका फिर आगे बढ़ते हैं तो यह question finally over हो गया कई गलतियों के बाविजरूर में आगे बढ़ें एक यह और PDF link description में इसलिए PDF को डूणने की ज़ूद नहीं है आप लोग को मतलब इसके सारे questions के PDF description में मिल जाएगा पासवाड बस दे देना JPVOLT खुल जाएगा next question आपके स्क्रीम पर में two parallel plate capacitor of a capacitance C1 and C2 search that C1 is equals to two of C2 are connected across a battery of volt B as shown in the figure initially the key K is kept close to fully charge the capacitor the key is now thrown out or open and the dielectric slab of dielectric constant K is inserted into capacitor to completely filled the gap between the plates find the ratio पहला ratio क्या है किसके बीच में ratio find करना है the net capacitor and second आपका question क्या दिया गया है the energy stored in the combination before and after introducing the dielectric slab तो dielectric slab को इस मदब उडालने के बाद क्या हैगा आपकी value उसके लिए भी निकालना है चलो तो क्या energy stored होगी simple जो अपना question बोल रहा है उसको सबसे पहले समल लेते हैं और इसमें जो अपने को diagram दिया गया है उसको भी बना लेते हैं तो सबसे पहले अपने पास क्या दिया गया है इस से एक diagram दिया गया है ठीक है यह V volt apply कर रहा है की है यहाँ पास एक capacitor लगा दिया है और दूसरा इसी के just बागल में capacitor लगा दिया है complete है यह capacitor C1 यह capacitor C2 V volt battery K की चलो और इसमें given क्या है question में अपना given है that जो C1 है वो equals to C2 के मतलब दो गुना है C1 जो भी दिया गया है वो C2 के दो गुना है मतलब two times है चलो अब question आगे का जो भी है उसको तो मेरे कोई समझाना है अब question में बोल क्या रहा है शुरू में अपने पास एक ऐसी kiss दिया था simple सा जो आपको board में दिख रहा है इसमें शुरू में question में यह बोल रहा है कि अपने पास एक potential apply किये और हमने capacitor C1 और C2 को charge कर दिया अब जो capacitor C1 और C2 है वो R in parallel मतलब parallel condition में simple अपने को देखने को मिल भी रहा है जैसे ही parallel बोला तो अपने दिमाग पे एक कीट तो आ जाना चाहिए कि दोनों का potential same to same होगा यह पहली बात हो गया चलो और इसमें अब दूसरा इसके बाद अब दूसरा कीज जो important हो क्या बोल रहा है वो दूसरा कीज यह बोल रहा है कि हमने क्या किया सबसे पहले इसको charge किया at maximum जीतना charge हो सकता था उतना हमने इस पुरे के पूरे system को charge किया अब charge करते ही हमने की को क्या कर दिया क्लोज कर दिया केस में क्या कर दिया की को क्लोज कर दिया क्लोज करने के कारण अब चार्ज तो फ्लो नहीं होगा ठीक है पोटेंशियल फ्लो नहीं होगा अब जितना इसका पहले से पोटेंशियल उतना है उसका potential जितना था सुरू में उतना ही potential अब रहेगा charge जितना दोनों के पास से उतना ही charge रहेंगे अब इन दोनों के बीच में हम क्या कर रहा हूँ मैं नहीं कर रहा हूँ question वाला मेरे को बोल रहे करने के लिए कि भाई इन दोनों के बीच में दो die electric slab को पूड कर दो दो die electric slab को पूड कर दो पूरी तरह से completely पूड करना है अब अपने दो cases पड़े थे एक case distance जब increase करते थे उसके लिए हम सारी values को निकालते थे कि क्या क्या changes वाकर होता है और दूसरा हमने यह इसी important वाले case में study किया था कि अगर हम क्या कर रहे हैं कोई die electric slab को insert कर रहे है battery close करके या फिर battery open करके इस तरह से तो यह दोनों cases अपन ने study किया था उसी से related यह question है तो simple पहला जो question दिया गया है वो अपने को बोर है कि पहला question एक बार और देख लेते हैं पहला receiver है net capacitance ठीक है और final cnet final final cnet के बीच में ratio क्या होगा मतलब इन दोनों के बीच में ratio क्या होगा वो अपने को निखालना है वो इस तो निखालना है चलो ठीक है जब और इसमें second case में यह भी ध्यान रखना है कि second case में हमने key को close sorry open कर दिया है ratio between cnet final simple सी बात है चलो इसको रप कर दो हो गया question समझा है simple अगर आपको इस बें दूख concept याद है कि capacitors में क्या changes ज़्यादा था और दूसरी बात जो second question solve करने के लिए potential energy में क्या changes आता था तो यह question आसानी से solve हो जाएगा सबसे पहले मैं क्या कर देता हूँ net capacitor निकाल लेता हूँ initial के लिए cnet for initial i लिख के चल रहा हूँ तो आप initial समझ जाना ठीक है cnet is the cost to क्या है parallel में है तो यह क्या जाएगा c1 plus c2 लिख सकता हूँ और simply हमारे पास c1 की value कितनी दी गई है c1 इसमें c2 is the cost to c2 है ठीक है न c1 की value दीएगा है 2 of c2 2 of c2 और c2 की जग़ा c2 ही आजाएगा और यह cnet initial इस तरह से लिख देता हूँ तो यह 3 of c2 3 of c2 और यह cnet initial चल लो यह आगा मतलब अपने को पहले capacitance की net की value तो मिलगी net capacitance की value सिंपल सी बाती चलो अब दूसरा में अपने को जब दूसरा case बोला है अब उसके लिए अपने को जरुत पड़ेगा अपने previous information को जो हम study करके आ चुके है previous lectures में उसके हिजाब से अगर हम कोई switch को close कर देते हैं फिट dielectric slab को dielectric slab को insert करते हैं माल लेता हूँ dielectric slab का constant कितना है k constant का dielectric slab को insert कर रहा है ठीक है तो अपना जो भी अपने पास जो भी value आती थी capacitance के वो capacitance की value अगर माल लेता हूँ सुरू में c dash capacitance मत शुरू में नहीं ये बाद में c dash क्या होता था बाद में बाद वाली value क्या जाएगी net capacitance कितनी हो जाती थी initial capacitance के case ही हो जाता था ये value आती थी अपने दोनो cases के लिए मतलब अगर अगर अपन चालू करके भी key को रखते हैं तो यही case मिलता था अगर key को open कर देते थे तो भी यही case मिलता था तो मतलब दोनों के लिए एक ही same value equation है ठीक है याद है चलो याद आगए जिनको बहुत अच्छी बात है जिनको याद नहीं है एक बार फिछल लेक्चर्स के notes को जो आपने बनाए है उसको देख बार देख लो ठीक है आगे फिर बढ़ते हैं हो गया c net of c net final अपने को निकालना है तो c net final f लिखे दे रहा हूँ इसकी जगह भी c1 प्लस c2 ही आजाएगा दोनों parallel में है तो वो अपने को कोई cases होता ही नहीं है यही वाला cases आएगा same to same तो c net is accustomed to c1 की value कितनी दी गई है 2 of c2 तो इसके लिखे जगह क्या आजाएगा simple आपका 2 of c2 into k आजाएगा क्योंकि k value तो अपना insert किये गया है इसके लिए भी और इसमें भी k k insert किया गया है मतलब डाइलेक्टरिक इसी तरह से यह कितना हो जाएगा c2 into k और आगे थोड़ा सा बढ़ा देते हैं यह कितना आजाएगा 2 और c2 c2 मतलब इन दुरों में से k k को क्या कर सकता हूँ common निकाल सकता हूँ तो simple k को common निकाल लेते हैं और यह 2 of c2 plus c2 यह कितना आजाएगा k of c3 और c3 बोलता हूँ c2 e simple आगया मतलब अपने पास c net final की value कितनी आ गई इतनी आ गई चलो from equation 1 and 2 तो अपने पास यह दोनों चीजे मिल ही गई simple सी बात था अब ध्यान रहेगा आगे से ध्यान रखना भी है अपने को चलो अब अपने को निकालना क्या है इन दोनों के बीच क्या ratio तो इसको simple क्या कर देता है c net initial by c net final is equals to क्या लिख देता हूँ c net initial की value कितनी दी है 3 of c2 और इसकी value कितनी दी गई है k into 3 of c2 3 of c2 3 of c2 cancel चाँ एक केस तो अपने solve हो गया तो यह अपने c net मतलब यह c net final by initial इसका कितनी value आजाएगी 1 by k बच जाएगा मतलब ratio कितना आजाएगा 1 ratio k चालो यह case तो solve हो गया एक इसका फटाक से screen sort ले लो बढ़े हैं आगे चलो जल्दी जल्दी अब करते हैं थोड़े energy लाते हैं पे अंदर ठीक है अब अपने को दूसरे वाले case में क्या निकालना था potential energy का ratio निकालना था potential energy के लिए भी same to same आपको cases याद रहना जरूरी है तो second case के लिए potential energy चलो फिर भी याद नहीं है तो मैं याद दिला देता हूं जिनको याद है बहुत अच्छा capacitance जो अपने क्या होती थी हमारी open होती थी तो उसके लिए u is a curse to u dash is a curse to u by के आता था अपन निकाले भी थे जिनको याद नहीं है एक बार और फिर से जाकर return देख लेना चलो clear है यहाँ तक जिनको याद आगे अब अपने को निकालना क्या है अपने को निकालना है secondary value मतलब unit initial ratio unit final ठीक है? यह निकालना है simple सी बात है समझा आ गया? चलो तो दूनों के लिए cases बना लेते हैं unit initial के लिए case बना लेते हैं unit final के लिए case बना लेते हैं initial के लिए सबसे पहले unit NET hatte NOT एटी सब को दिखरा होगा चला यूनेट इनिशियल यूनेट इनिशियल इस कश्टू भी सेम तो सेम वही आ जाएगा अगर जिम्पल्स लिख हो गया तो यूनेट इनिशियल इस कश्टू मैं का लिख सकता हूँ 1 by 2 C1 V1 plus 1 by 2 C2 V2 अब जो की पॉटेंशियल इस एक पैलल का केस है तो पॉटेंशियल दोनों के लिए क्या होगा सेम होगा मतलब V1 is the कश्टू V2 is the कश्टू V लिख सकता हूँ तो सिम्पल इन दोनों की जग़े V लिख है दे रहा हूँ सिम्पल चीछ है तो V net is the कश्टू क्या जाएगा दोनों में से VV क्यों मन निकाल सकता हूँ और सिम्पल इन अपने पास क्या जाएगा 1 by 2 और यह C1 plus C2 ठीक है तो V net की value क्या जाएगा V by 2 C1 की value कितनी दी गई है C1 की value दी गई है 2 of C2 2 of C2 प्लस C2 की value C2 ही दी गई है तो V net is the कश्टू क्या जाएगा V by 2 C1 कितना जाएगा into 3 2 plus 3 चलो अरे आर्दिमा किदर चलता है बहाई दे रहा सिम्पल सा यह केस आजाएगा चलो similarly इसी की तरह है इसका भी एक केस आएगा जो कि अफ्सॉल करने कि इतनी जरुत नहीं है मतलब V net initial के लिए यह केस है तो V net final के लिए कुछ इसी तरह से बट जो अपना यह V net नहीं है भाई unit है कहाँ खोए है unit ठीक है potential को U से to net करते है तो U यह क्या जाएगा V by 2 और यह theory of C2 इसी तरह से क्योंकि values तो यही दी गई है बट अपने पाँ जो भी energy आएगा उसके बाई K लगा देना है तो simple हम भी K लगा देते है तो यह भी similarly में कहा लिख सकते हूं S I M I L A R L Y exam में भी यही लिखके solve कर देना आगे ठीक है जाद हुए बाला इतिहास लिखने की जुरत नहीं है ठीक है चलो दो इक questions आई है अब उन दोनों को हम क्या कर देते है as a compare तरीके दोनों का काम तमाम कर देते है तो V net initial I by V net final F is equals to क्या लिख सकता हूं V by 2 of into 3 of C2 by V of 2 into क्या लिख सकता हूं 3 of C2 by simple सा हो गया आ गया इसमें से इसको इसको cancel कर सकते है 3 of C2 3 of C2 लिख सकते है और K क्या चल देगा उपार K ये 1 by K है तो ये 1 by K something that goes to up अब ही जाता है following list 3 simple इसकी जगे क्या लिख सकता हूं 1 K by 1 लिख सकता हूं तो मैं इसका ratio कितना आजाएगा K ratio 1 चल इसका भी एक screen solve ले दो हो गया आगे बढ़े चल एक काम करता हूं next question मैं read कर देता हूं जातक फिर मैं rub करूंगा तो आप ततक solve कर लेना ठीक है ये भी simple idea अच्छा है ये हो गया question अपने से इसमें से कुछ selected questions आपके लिए select किया हूं as important और उसी तरह के questions बार बार repeat करते है ratio वाला question ज्यादा तरह important थी ये न उसको मैंने देखा है कि 2 mark में और 5 marks के questions पे ज्यादा तरह repeat हूआ है चलो 25 मतब ये 3 marks का question है आप 12 microfarad capacitor is connected to a 50 volt battery how much electrostatic energy is stored in the capacitor if another capacitor of a 6 micro sorry 6 pico farad is connected in a series with the same battery connected across the combination find the charge stored in the potential and potential difference across each capacitor simple से है चलो आपको इसके में question दिखी रहा होगा तो आप फटाक से question जतो करो solve जिनसे बन रहा है जिनसे नहीं बन रहा है जिनसे नहीं बन रहा है भाही तो लोग भी try करो इसके पाद हम लोग तो मिल के solve भी करेंगे question चलो हो गया अपने पास क्या का information दी गई है उससे start करते है सबसे पहले हमारे पास 12 पीको फेराड का एक capacitor दिया गया है जो की connected है किस से 50 बोल्ट बैटरी से मतलब एक अपने पास इस तरह की एक condition दी गई है एक capacitor दिया गया है यह एक बैटरी है यह जी बोल्ट कितना वी कितनी दी गई है वैल्यू 50 बोल्ट दी गई है इसकी वैल्यू कितनी दी गई है 12 पीको फेराड दिया गया है simple and इसमें how much electrostatic energy is stored in the capacitor इस capacitor में कितना amount of energy stored होगा वो निकालना है चलो fataxe इसको solve कर लेते इस फिर इसका second part पढ़के उसको भी solve करेंगे तो u की value निकालना है तो simply हमारे पास u is the cost to क्या होता था 1 by 2 of cv का cv square तो u is the cost to 1 by 2 c की value कितनी दी गई है 12 पीको फेराड मतलब 12 into 10 to the power minus 12 पीको का मतलब minus 12 हो जाएगा चलो v की value अपने पास दी गई है कितना 50 मतलब 50 into 50 हो जाएगा और simple से इसका solve कर दूंगा तो यह कितना आ जाएगा 655 चा 25 मतलब यह 2500 आ जाएगा और यह 6 25 छक का 1.1.5 और something एक डेड़ सो आएगा simple लिखते चलते हैं तो और आफाल हो जाएगा 25 into 6 और यह 20 लॉल लगा देता हूं और यह 10 to the power minus 12 यहां नहीं लिखा था यह 10 to the power minus 12 यहां लिख देता हूं चलो यह simple और इसको यही तक छोड़ दो बांगी चाहो तो और आगे solve कर दो मातब 1,2,3,4 तो 4 इसमें से minus कर दोगे तो कितना आजाएगा 1.5 into 10 to the power minus 8 और यह joule energy आजाएगे complete है यहां तक कोई problem होई है क्या पचीश 12 12 12 6 50 50 I don't think so but as an answer लेट में चेक नए भाई लोग सही है चलो तो यह अपना आगे क्या U की value इतनी आ गए simple चलो तो यह का value इसके इसके लिए तो आ गया अब आगे question जो अपने को बोला गया है what is what is written यह अपने को बता दो भाजी if another capacitor of 6 pico farad is connected in series with the same battery connected across the combination मता इसी combination के आगे या पीछे बोल रहा है कि एक और हमने क्या कर दिया capacitor को जोड़ दिया 6 pico farad का ठीक है तो अब क्या होगा जो अब आएगा अपने को क्या निकालना है ठीक है 6 pico farad is connected across the combination find the charge stored पहला तो charge stored निकालना है charge stored मतलब क्या निकालना है यू की वे charge stored बोल रहा है charge stored मतलब क्यों निकालना है ठीक है charge stored बोल रहा है इसके बाद and potential difference across the each capacitor मताब हर एक capacitor में कितना मताब दोनों capacitor जो दिया गया है उनमें कितना amount of potential energy stored होगा वो भी निकालना है potential energy बोला है कि potential difference बोला है यह अपने को clear कर लेता है चलो एक बार मैं और देख लेता हूँ भाई लोग आद दिमांग डुठांग से काम नहीं कर रहा है potential difference potential difference माले तो इसमें potential difference V1 है इसमें potential difference V2 तो V1 भी निकालना है और V2 भी निकालना है तो यह आगया पहला question इसमें से जो given था आपने को वो तो solve हो गया 1.5 into 10 to the power minus 8 joules जिसको मैं रब करें दे रहा हूँ चलो इसको कहीं लिख देते हैं साथ आगे जाके use हो है 1.5 into 10 to the power minus 8 joules energy आया था याद रहे हाँ हाँ भाई हमने solve भी तो किया था इतनी मैनस से चलो Q की value अपने को नहीं मालूम से पहले Q की value ही निकालना है तो अपने को इस सबसे पहले जो combination C net आएगा वो निकालने series के लिए तो C net is a question क्या लिख सकता हूँ C1 into C2 by C1 plus C2 simple एक shortcut formula था वही वाला shortcut formula मैं यूज करे ले रहा हूँ तो यह C1 के value कितनी दीगे है 12 C2 के value कितनी दीगे 6 और यह जो P को है इसको बाद में एक साथ देख लेंगे ठीक है C1 के value 12 plus 6 यह हो जाएगा अपना 12 6 12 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 सही है 6 12 6 12 18 यह इसको 2 से काड़ दो तो यह कितना आ जाएगा 2 23 6 2 6 12 और 29 18 और इसको 9 से कड़ जाएगा ठीक है 9 29 29 36 यह कितना जाएगा 4 मतलब C net की value अपने को कितना मिल जाएगा 4 Pico Farad चलो C net तो मिला यहां काई के screenshot ले लो आगे लिखते रहना बाद में ठीक है यहां तक clear है भाई clear है clear है clear है चलो आगे C net clear है स्प्राइट यह है हमने आज clear ही होगा आगे बढ़ते हैं थोड़ा दिमाग active नहीं है यार इतने जिन से क्या हो रहा था वीडियो नहीं बना पा रहा था तो इस प्रॉब्लम हो गई थे घर पे भी लाइट की बार बार प्रॉब्लम हो रही थे इसी करने वीडियो नहीं बना थे इंतारजिन कैफ ले लिया था इसलिए ना दिमाग active नहीं है सुस्ट पड़ जाए चलो c net की value आगई मतलब अपने को अब क्या आगे क्या करना है q की value निकालना है q की value q is the cost to अब एक चीज़ तो अपने को मालूम है कि q for a series के लिए तो same ही होता है मतलब चार्ज सभी के लिए same होगा तो q is the cost to c into v होता है तो q is the cost to c net into v net होगा ठीक है simple यहीं लेकर मान के चलें c net अपने पास कितना दिया गया है c net c net c net c net यह रहा 4 into 10 to the power minus 12 p ko है तो minus 12 वो v की value की तरी दिए गए 50 तो यह कितना आजाएगा 50 into 50 sorry 50 into 50 मैं रहो पलागा energy नहीं का रहा हूँ चले 50 into 50 लिए लिए पड़ा था तो यह अपने पास q की value कितनी आजाएगी 5,4,20 मतलब 20 और यह 200 और यह 10 to the power minus 12 और simply we can write that q की value 2 into 10 to the power minus 10 और यह coulombs चलो गया यह screen sawler ले लो यहा का हो गया मतलब charge की value तो अपने पास आगई जो अपने को चाहिए था अब यहां पास से आगे, मतलब, charge, जो अपने को charge निकालने हैं, वो हर एक, हर एक के लिए निकालना है, मतलब, इसके लिए भी निकालना है, इसके लिए भी निकालना है, यही कोर्शन में बोला है, यही बोला है ना, भाई लोग, find the charge and stored and potential difference across each capacitor, मतलब, हर एक capacitor के लिए charge निक हर एक के लिए निकालूंगा simply एक चीज अपना यहां clear होना चीज है कि जो charge stored होगा ठीक है Q तो सारे के लिए same ही होगा भाई Q तो सभी के लिए same होगा तो सब के लिए निकालने के ज़रत है कि नहीं ये एक बार confirm कर लो चलो सोचो Q के निकालने के ज़रत है कि नहीं शलो काया कोई conclusion भाई जिनों ने बोला अब यहां दो option आ सकते हैं अब दो ही option यहां दो option आ गया सकते हैं पहला option होगा जिनों ने जिनों ने बोला है भाई हमें Q के लिए separate value निकालने है ठीक है दुन्होंने बोला है कि नई Q की value निकाले की ज़द नहीं क्योंकि अपने Q की value आ चुकी है जिन्होंने दूसरा option बोला है न वो correct है पहले option वाले भाई लोग गलत हो गयार पिजले lectures को अपने revise नहीं किया था क्योंकि हमने क्या पढ़ा तो वहाँ जो charge stored होंगे वो इजे हरे capacitors में same होंगे for किस case के लिए for a capacitor in series मतलब अगर capacitor series में होंगे तो उनके लिए charge की value क्या होगी same आएगी तो यहाँ पास सब के लिए charge की value अलग-अलग क्यों निकानने की जुरत है जब कि लिए सब के लिए same value आएगी तो हरे capacitors में मतलब इसमें भी 2 into 10 to above minus 10 column और इसमें भी उतना ही unit charge stored होगा तो अपने का पहला case तो solve हो गया अब यह वाले में से अपने को याद रखना है charge क्योंकि second वाले equation में तो अपने को जरुवत पड़ेगा ही मतलब V1 और V2 निकालने V1 is the customer क्या लिख सकता हूँ simple पहले अपन देख लेते हैं Q is the customer C1 V1 लिख सकते हैं simple जी value भाई बात है लिख सकते हैं तो V1 is the customer क्या लिख सकता हूँ Q by C1 चलो तो Q by C और इसी तरह से V2 is the customer क्या लिख सकता हूँ Q by C2 चलो लिख सकते हो दोनों के value इसको put करो जल्दी जल्दी फटाक से चलो put करते हैं तो अपने पास इस value में अगर इसी में थोड़ा सागे solve का देना हूं Q की value कितनी देगी थी 2 x 10 to the power minus 10 अभी solve किये थे जो निकली थे Q की value ठीक है minus 10 और यह अपने पास जो C1 की value है C1 value है अपने पास 12 12 x 10 to the power minus 12 P को फेरार्ज दिया है ठीक है और simply इसको क्या लिख सकता हूं 10 x 10 to the power minus 2 इसी तरह से लिख सकते हैं 2 को split आए कर दिया हूं ठीक है जो कि मैं काड सका हूं इस तरह से काड दिया मैंने 2 छका बार ठीक है और यह क्या हो जाएगा 100 हो जाएगा उपर जाके और यह 6 ति यह simply क्या जाएगा इसको divide कर देते हैं इसको 2 से तो 3 और इसको 50 मतलब 3 एक कम 3 ति इसको simple海ं कर देते हैं एक बर और 3 एक कम 3 और 3 3 एक कम 3 और यह आजाएगा 50 आ रहे हैं हर कितना सोच रहा है भाई 3 कम 3 बचा कितना 2 और यह 0 3, 6, 9, 3, 12 पुछ पे देखे 3, 6, 18 3, 6, 18 मतलब 8 पॉइंट अब बचा कितना 2 तो 2 और 0 मतलब 8 इसी तरह से यह चलता रहेगा चलता रहेगा मतलब अपना वीवन की वेल्यू कितनी आ जाएगी 18.8 वोल्ड चलो क्या जाएगी 18.8 वोल्ड कहीं गलत कि 3, 18 अब यार 3, 18, 3, 18 16.6 वोल्ड और आप एक और केस रहता है मैं तमें जो आपने पॉइंट एर वाला पढ़े थे हमने क्लास 11 पे भी कॉंसेट को पढ़ा था अगर यह फाल्ड से जादा होता है तो सिंप्ली से 16.7 भी लिख सकते है क्योंकि यह 6 से 6 बार बार रिपीट होते रहेगा तो इसे 16.7 भी आप लिख सकते हो अगर 16.6 भी लिखोगे तो नहीं जलता है ठीक है 16.7 भी यू कान राइट इट चाहँ यह हो गया अब सिंप्ली इसी तरह से आप वी टू भी निकाल लोगे तो वी टू की वेल्यू किदने याद है कि क्यों की जगे फिर से 2 इंटू 10 तो दी पावर माइनस 10 और सी टू की जगे सी टू की जगे 6 दिया गया तो 6 इंटू 10 तो दी पावर माइनस 12 तो सिंपल इसी तरह से इसको 100 लिख सकता हूँ और इसको थोड़ा सा और सॉल कर दूंगा यह 2, 3, 6 और यह 16.7 का डबल हो जाएगा I don't know चलो तो 100 डिवाइड़ बाइ 3 तो that's कितना आजाएगा 3, 6, 9 100 डिवाइड़ बाइ 3 कहीं गलत नहीं हो रहे 6, 3, 3, 9 I don't think so but it can be 3, 3, 9 और यह 3, 3, 9 और यह 3, 3, 9 चलो आगया 33 पॉइंट 3, वोल्ड प्लियर है भाई लोग अरे भाई भाई तीन कुश्चन आखिरकार स्वाल भाई हो गया आना जाने कौन से दिमाग के क्या है भाई बहुत धीमा दिमाग काम कर रहे हैं फटा फट काम नहीं कर थे आज यार आक्टीव, आक्टीव, आक्टीव चलो नेच प्कॉश्चन सौल करते हैं इसके बाद एक कॉश्चन और सौल करेंगे 4 कॉश्चन टूटल हो जाएंगे यार 5 सौल करना था 5 कर वाता पर चारे गरवा रहा हूं ठीक है इसके बाद एक और वीडियो इसका निकाल लेंगे कभी बीच में और फिलाल उसमें सॉल्ड करेंगे ठीक अच्छा सा क्वेशन देते हैं कोई सा 4 कैपासीटर आफ वैल्यू 6 माइक्रो फैराड 6 माइक्रो फैराड, 6 माइक्रो फैराड and 2 माइक्रो फैराड are connected to a 6 वोल्ड बैटरी as a son in the figure 6 वोल्ड बैटरी से connected है as a son in the figure अभी son in the figure नहीं हुआ है तो मैं so कर देता हूँ 2 मिनिट लगेगा so कर देते हैं इस तरह से आपकी क्या दिया गया है diagram कुछ इस तरीके से दिया गया है 6 माइक्रो फैराड, 6 माइक्रो फैराड ठीक है यह वाला थोड़ा सा अलग दिया गया है क्योंकि इस तरीके से यह V voltage अपलाई किया गया है और simply यही पास से एक और wire लगाया गया है तेंग है यह 6 microfarad, 6 microfarad, 6 microfarad और simple इसको 2 microfarad दिया गया है voltage, V voltage भी दिया गया है भाई लोग 6 volt की वैटरीज लगाई गया है और बस अब इसमें 2 cases पूछा गया है पहला case क्या है अपने पास equivalent capacitance of network चलो जल्दी जल्दी equivalent capacitance यह तीनों के तीने यहां का part missing हो गया था तो बहुत दिनों बाद इसको बनाया हूँ तो इसलिए थोड़ा सा मैने छिकल लेना आगे पीछे का तो अपने को सबसे पहले इसका equivalent निकालना है तो equivalent यह सारे के सारे किसमें हैं? series में तो capacitor के case में तो just उल्टा होता है तो capacitor के case में just parallel की type हम consider करते हैं सारी चीज़ों को तो इसे c net is the cost to क्या consume कर लोंगा c1 plus c1 by c2 plus 1 by c3 तो यह c net कितना आ जाएगा मेरा 1 by 6, 1 by 6 plus 1 by 6 और simply आप बोसकते हो c net is the cost to common आ जाएगा अपना हर जग है 6 ठीक और बाकी सारी चीज़े नीचे add देंगे तो इक ना आ जाएगा total आ जाएगा अपने पास 2 farad ठीक है micro में सा add तक दिया है micro में दिया है तो micro ले लेते हैं कोई बात नहीं c net मिल गया अब इसी में पहला पार्ट तो आप तो देख चुके होंगे इसका second part में सेकेंड पार्ट में क्या बोलाता है कि that अपने को इससे related अपने को क्या find करना है हर एक capacitor पे कितना charge होगा यह में निकालना था तो second question का ही answer अपने को solve करना है तो second question के लिए क्या c net की value अपने को मिल गई है कितना है 2 micro farad ठीक है तो पर यह दोनों point यह point और यह point को ध्यान दो यह point और यह point यहाँ पास से यह क्या है एक दूसरे के parallel में present है parallel में present है तो एक चीज तो मैं conclusion निकाल सकता हूँ कि यह दोनों अगर parallel में हैं तो इन दोनों के across potential difference का जो आएगा वो एकदम same to same होगा इसमें जो potential difference होगा same to same वही उसमें भी potential difference होगा हमने parallel के case में यही देखा था तो same to same क्या यूज कर लो direct capacitor का जो formula होता है Q is the cash to C into V तो just C net के लिए निकाल लेते हैं एक बार ठीक है C net के लिए निकाल लेते हैं अब इसमें टूटल जितने भी आ जाएंगे इन सब में कितना कितना रहेगा ठीक है सब में 12 µ कूलम चार्ज रहेगा यह ठीक है यह पहला case आ गया अब देखो इसमें चार्ज सोच रहे होगा और इसमें सोच रहे होगा सब में चार्ज इतना 12 µ कूलम नहीं रहेगा ऐसा सोच रहे होगा ऐसा बिल्कुल भी मत सोचो तो concept पुराना याद रखो क्या कि अगर इसमें 12 µ कूलम चार्ज प्रड्यूस होता है तो इसके कारण यहाँ इंड्यूस चार्ज इसमें प्रड्यूस होगा सेम डू सेम नेगेटिव के कारण यहाँ जस्ट पॉजटिव चार्ज इंड्यूस होगा ठीक है पॉजटिव के कारण जस्ट यहाँ अपॉजटिव नेगेटिव चार्ज और इसके नेगेटिव के कारण भी इसके पॉजटिव इधार साइट से क्या बैटरी के नेगेटिव है तो इधार क्या रहे ये प्रिसें रहेगा दिशी नंगेटिव निगेटिव ठीक यजइई तो नेगेटिव के जऊश्ट पॉजिट में क्या प्रोडिज हुता है? पॉजेटिभ ॥५ बच्रीज सहं करें यहां क्या इंडिश होगा दिश्पा है? निगेटिव करना था तो q is the cash to c into v use कर लो इसमें c नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि यह simple xc है ठीक है तो इसके राउंड कितना है 2 microfarad voltage कितना है 6 volt की battery तो इसके राउंड भी कहतना जाएगा 12 micro coulomb charge ठीक बहुत दिन बात कर रहा हूँ ऐसा questions थोड़ा mistake हुआ होगा तो देख लेना ठीक वैस 12 micro coulomb charge तो दोनों topic clear और यह question I think so हो गया चलो तो फिर इसके बाद just next topic आएगा वहाँ और question solve करेंगे तब तक के लिए जय हिन और जय भारत